आज का पाठ है torch Bechne Wale और इस पाठ से संबंधित यहाँ पर हम कुछ प्रश्न उत्तर लेकर आए हैं जिसको हम पढ़ेंगे और समझेंगे, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन जो है एग्जाम पर्पज से यूजफुल रहे और आपको चैप्टर से रिलेटेड जो question answer है वो अच्छी तरीके से क्लियर हो जाए। तो यहाँ पर हम इस पाठ से संबंधित प्रश्न उत्तरों को समझने की जो प्रोसेस है उसे शुरू करते हैं पहला प्रश्न लेते हुए। पहला प्रश्न हमसे क्या पूछ रहा है, लेखक ने torch Bechne Wale कंपनी का नाम सूरज छाप ही क्यों रखा? जब हमने पाठ पढ़ा तो पाठ में हमें टॉर्च बेचने वालों के बारे में पता लगा। दो लोग हैं टॉर्च बेचने, अपने अपने रास्ते निकलते हैं कमाने के लिए, जिसमें से एक व्यक्ति है जो कि टॉर्च बेचने का काम करता है और वो अपनी कंपनी का नाम रखता है सूरज छाप। कंपनी का नाम जो है सूरज छाप रख देता है और टॉर्च बेचने का काम है उसका। अब यही नाम क्यों रखा है, यही हमारा प्रश्न है। तो साधारण सी बात है कि संसार को प्रकाशित कौन करता है? सूर्य। हम सभी को मालूम है, सुबह होती है, रोशनी होती है, किसकी वजह से? सूरज की वजह से। जब सूर्य आता है तो अंधकार भाग जाता है। ऑब्वियस है कि अंधकार की एग्जिस्टेंस कब तक है? जब तक रोशनी नहीं है। सूरज निकलता है, रोशनी हो जाती है, अंधकार भाग जाता है। सूरज छाप नाम रखकर जो है लेखक पाठकों को कंपनी के प्रति आश्वस्त करना चाहता है। टॉर्च भी जो है प्रकाश करने के काम ही आती है, अतः यह नाम लेखक की बनाई कंपनी तथा कहानी को सार्थकता प्रदान करती है, रेलिवेंट बनाती है। अब क्या है कि आज बिजनेस के दौर में बहुत लोग जो है अपना ही काम करना चाहते हैं। आप देखेंगे कि सबसे पहला प्रश्न उनके सामने आता है कि अपनी कंपनी का नाम क्या रखेंगे, अपने बिजनेस का एक टाइटल क्या होगा, एक बेस्ट यूनिक। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आ जाता है जब आप अपना काम कर रहे होते हैं, और यूनिकनेस होनी बहुत ज़रूरी होती है जिससे कि कोई भी सुने तो अट्रैक्ट हो उससे। अब क्या है torch Bechne Wale का काम? टॉर्च बेचना। और टॉर्च क्या काम करता है? रोशनी देने का। जब अंधकार होता है तो रोशनी का काम लिया जाता है उससे। सेम वैसे ही उसी तरीके से ही सूरज जो कि हमें रोशनी देता है, तो वो रोशनी देने के काम से कनेक्ट करते हुए यहाँ पर torch Bechne Wale ने अपनी कंपनी का नाम सूरज छाप रख दिया, जो कि बहुत ही रेलिवेंट है, कहानी को सार्थकता भी प्रदान करता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ, प्रश्न नंबर दो। पाँच साल बाद दोनों दोस्तों की मुलाकात किन परिस्थितियों में और कहाँ होती है? कहानी में जैसा कि हमने पढ़ा, दो दोस्त हैं, दोनों अलग-अलग राह पर निकल जाते हैं पैसे कमाने के लिए। अब कुछ सालों के बाद, कुछ साल यानी कि पाँच साल के बाद जो है वो दोनों मिलते हैं। कौन सी परिस्थिति में मिलते हैं, कहाँ मिलते हैं, कैसे मिलते हैं, कैसे उनकी मुलाकात होती है, वो हमें यहाँ पर इसका उत्तर देना है। तो पाँच साल बाद एक दोस्त देखता है कि मंच पर एक साधु जो है वो भाषण दे रहा है। सब उसका भाषण बड़े ध्यान से सुन रहे हैं। वह लोगों को अंधकार का डर दिखाकर ज्ञान के प्रकाश में आने के लिए कहता है। आपने कई बार सुना होगा कि ऐसे जो भी साधु लोग होते हैं वो हमें डराते हैं, हमारा जो, हमारी जो जीवन शैली है उसको जानकर वो हमें डराते हैं कि ये जीवन शैली उचित नहीं है, आपके जीवन को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करता है, आपको ऐसे रहना चाहिए, आपकी जीवन शैली इस प्रकार होनी चाहिए और तरह तरह के ज्ञान आपको वो देते हैं। उस साधु की बात सुनकर पहला मित्र जो है हंस पड़ता है। जब वह उसके निकट जाता है तो उसे पता चलता है कि ये तो उसका पुराना मित्र है जिसने उसे पाँच साल बाद मिलने का वादा किया था। इस प्रकार अचानक दोनों एक दूसरे से मंच पर मिलते हैं। एक साधु बना होता है और दूसरा torch Bechne wala. एक रोशनी देने का काम कर रहा है और एक ज्ञान दे रहा है। साधु बनकर ज्ञान दे रहा है और एक जो है torch Bechne wala टॉर्च बेचकर लोगों को राह दिखा रहा है, रोशनी दे रहा है। तो ये बहुत ही ज़्यादा एक आप कह सकते हैं कि प्रतीकार्थक कहानी है, जिसके माध्यम से कि लेखक यहाँ पे लिख कुछ रहे हैं और हम पढ़ के जो समझ रहे हैं वो तो एक मीनिंग है, लेकिन एक हिडन मीनिंग है जिससे हमें बहुत सारा जो है यहाँ पर एक वैल्यूज़ जो है उसकी जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर पाँच साल के बाद दोनों दोस्तों की मुलाकात इसी तरीके से होती है कि दोनों अपनी अपनी राह पर कमाने के लिए निकलते हैं। एक टॉर्च बेचता है, अपनी कंपनी का नाम सूरज छाप रखता है और दूसरी तरफ एक साधु बन जाता है जो मंच पर बैठा लोगों को ज्ञान दे रहा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर उसके पास ज्ञान कितना है, लेकिन वो साधु बना हुआ है और जो कि टोटली फेक है और लोग किस तरीके से इस तरीके के जाल में फंसते चले जाते हैं। यही सारी चीज़ें जो है लेखक अपने इस पाठ के माध्यम से, इस लेख के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरीके से साधु बनकर एक दोस्त मिलता है और दूसरा torch Bechne wala, एक ही मंच पर दोनों की मुलाकात होती है और दोनों एक दूसरे को पहचान जाते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ। प्रश्न नंबर तीन, पहला दोस्त मंच पर किस रूप में था और वह किस अंधेरे को दूर करने के लिए टॉर्च बेच रहा था? जो पहला दोस्त है वो मंच पर किस रूप में दिख रहा था और वो अंधेरे को दूर करने के लिए कौन से टॉर्च को बेचने की बात कर रहा था? पहला दोस्त मंच पर साधु के रूप में विद्यमान था। वह मंच पर बैठा लोगों को प्रवचन दे रहा था। उसने रेशमी वस्त्र पहने हुए थे, चेहरे पर लंबी दाढ़ी रखी थी, उसके बाल भी लंबे हो गए थे। इस वेश में उसका स्वरूप भव्यता को प्राप्त हो रहा था और इस तरीके से जो पूरा रूप है उसका एक साधु के वेश में वो दिख रहा था, जो बहुत ही भव्य लग रहा था। वह लोगों को आत्मा के अंध, लोगों को आत्मा के अंधकार को दूर करने के लिए ज्ञान रूपी टॉर्च को बेच रहा था। और वो यहाँ पर ज्ञान रूपी एक दोस्त जो है प्रकाश करने वाले टॉर्च को बेच रहा है, जो प्रकाश दे रहा है उनको, दूसरा उनको ज्ञान रूपी टॉर्च बेच रहा है। तो इस तरीके से पहला दोस्त जो है मंच पर साधु के रूप में दिखा, उसकी उसने वेशभूषा दाढ़ी बढ़ा रखे थे, उसी प्रकार कर रखी थी जिस तरीके से साधु होते हैं, और वो मंच पर बैठकर लोगों को ज्ञान दे रहा था, अंधकार दूर करने की कोशिश कर रहा था उनके जीवन से, और इस तरीके से अपने ज्ञान रूपी टॉर्च को बेच रहा था।
आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार के साथ। भव्य पुरुष ने कहा, जहाँ अंधकार है वहीं प्रकाश है। इसका क्या तात्पर्य है? अब मंच पे बैठा एक दोस्त जो कि साधु का रूप धारण करके लोगों को ज्ञान दे रहा है और वही उसका काम है। अब वो ज्ञान देते हुए कहता है कि जहाँ अंधकार है वहीं प्रकाश है। यानी प्रकाश की एग्जिस्टेंस कब मालूम होती है? जब आप अंधेरा हो। रोशनी में और रोशनी वो आपको महसूस तो होगी, लेकिन रोशनी की जो एग्जिस्टेंस है, उसकी इम्पोर्टेंस जो है, उसकी ज़रूरत, आवश्यकता जो है, अंधकार देखने के बाद ही आप समझ सकते हैं। तो जहाँ अंधकार है वहीं प्रकाश है, तो दोनों के एग्जिस्टेंस एक साथ है। तो इसका मतलब क्या है? इस पंक्ति का अभिप्राय है कि अंधकार और प्रकाश एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। यानी जहाँ अंधकार है वहीं प्रकाश है। एक ही सिक्के के दो पहलू, हर चीज़ का एक नेगेटिव एस्पेक्ट होता है और एक पॉजिटिव एस्पेक्ट भी होता है। आप ये कहें कि कोई चीज़ है, आप जिसे नोटिस कर रहे हैं उसमें सिर्फ पॉजिटिव फैक्ट्स ही हैं और या फिर उसमें सिर्फ नेगेटिव फैक्ट हैं, तो बिल्कुल ये गलत बात है। आप कोई एक व्यक्ति को लें, आप कहें कि इसमें बहुत बुरी बुरी आदतें हैं और उसमें सिर्फ नेगेटिव पॉइंट्स ही देख रहे हैं, क्योंकि आप सिर्फ वही नज़रिया रखना चाह रहे हैं। लेकिन देखने वाले जो हैं, जो उनसे दूसरी तरीके का व्यवहार उनका जानते हैं, जो कि उन्हें बहुत पॉजिटिव भी जानते हैं, उनके बहुत अच्छे अच्छे पॉजिटिव फैक्ट्स भी जानते हैं कि इनमें ये बहुत अच्छी बात है। तो हर सिक्के के दो पहलू है, कभी भी एक पहलू एग्जिस्ट नहीं करता है। तो हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। अंधकार के अस्तित्व को समाप्त करने के लिए ही प्रकाश का होना आवश्यक है। अंधकार है तभी प्रकाश किया जाता है और प्रकाश का होना तभी आवश्यक भी हो जाता है। अतः जहाँ अंधकार रहेगा वहाँ प्रकाश तो विद्यमान ही रहेगा, जहाँ प्रकाश होगा वहाँ अंधकार भी होगा। प्रकाश का महत्व भी तभी है जब अंधकार होगा। यानी कि अब अगर आप इसे अपने रियल लाइफ से कनेक्ट करें कि अगर आपके जीवन में समस्याएं हैं तो उसका निवारण भी होगा, और अगर सब कुछ अच्छा भी होगा तो वो भी हमेशा एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो हर जगह दोनों पहलू एग्जिस्ट करते हैं। भव्य पुरुष उस अंधकार की बात कर रहा था जो मनुष्य के मन के भीतर विद्यमान है। वो अंधकार जहाँ पर मनुष्य अपने मन के वश में होता है, अपने जीवन को बर्बाद कर, करता चला जाता है। तो मनुष्य के मन में जो अंधकार विद्यमान है वो उसकी बात कर रहा था, और वो ज्ञान को प्राप्त करके अपने जीवन को एक सही मार्ग दे सकता है। इसी ज्ञान को वो यहाँ पर देता हुआ नजर आ रहा है। इससे मनुष्य सोचने समझने की शक्ति खो देता है। एक अंधकार दुख तथा निराशा से उपजता है, इसे ज्ञान रूपी प्रकाश से दूर किया जा सकता है। तो आप इसे समझे, बहुत ही आसान सी बात है। आपको अगर नहीं समझ में आएगी तो कंफ्यूजिंग लगेगी, बहुत इजी है। जहाँ पर अंधेरा है फिर वहाँ पे प्रकाश होगा, अब प्रकाश है तो अंधेरा भी होगा, दोनों चीज़ें एग्जिस्ट करेंगी।
और ये यहाँ पर जिस अंधेरे की और प्रकाश की बात हो रही है इनडायरेक्ट वे में, वो ये है आपके मन में बहुत सारी निराशाएं हैं, दुख है, कुछ ना कर पाने का, और कुछ आप सफलता असफलता, ये सारे दावपेच जो है एग्जिस्ट तो करते ही हैं, लेकिन जहां आप अपने आप को ज्ञान देंगे, उस ज्ञान की राह पर चल पड़ेंगे और अपने आप को मेहनत के लिए प्रेरित कर लेंगे तो आपके जीवन में वो पॉजिटिविटी भी आएगी, सफलता भी आएगी। तो हर सिक्के के दो पहलू हैं और ये हमें ही कोशिश करनी होती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ, प्रश्न नंबर पाँच, भीतर के अंधेरे के टॉर्च को बेचने और सूरज छाप टॉर्च बेचने के धंधे में क्या फ़र्क है? पाठ के आधार पर बताना है। दो दोस्त थे, दोनों कमाने निकले हैं, दोनों ने एक राह पकड़ी और दोनों ही लोगों को एक अंधेरे से निकालकर रोशनी में लाने की कोशिश कर रहे। एक टॉर्च जलाकर जो है लोगों को अंधेरे से निकाल रहा है, रोशनी में ला रहा है। दूसरा ज्ञान देकर जो है लोगों को अंधेरे से निकालकर रोशनी में ला रहा है। अब इन दोनों में क्या फ़र्क है, क्या डिफरेंस है? क्या सिर्फ आपके घर में लाइट चली गई और लाइट आ गई उसके बाद उजाला हो गया, तो इसी को उजाला आना जो है, या फिर अंधेरा और उजाले की एग्जिस्टेंस यही एग्जिस्ट करती है, या फिर एक हमारे मन में व्याप्त यानी कि रहने वाला भी अंधेरा है जिसको अज्ञान कहते हैं। अंधेरा जो कि नेगेटिव आस्पेक्ट को दिखाता, इंडिकेट करता है। तो जब भी अंधकार की बात हो तो आप समझ लीजिए यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट्स डिस्कस कर रहे हैं, और जहाँ उजाले की बात हो वहाँ पे आप समझ लीजिए पॉजिटिव पॉइंट्स डिस्कस कर रहे हैं। अब पॉजिटिव पॉइंट्स जो है ज्ञान से संबंधित, आप जहाँ समझदारी की बातें करें, बुद्धि का प्रयोग करें, वो पॉजिटिव एस्पेक्ट हो जाते हैं। और जहाँ नेगेटिव एस्पेक्ट की बात हो जा रही है तो वहाँ पर आपको दिखाया जाएगा कि आपके आपके अंदर जो भी नेगेटिव पॉइंट ऑफ व्यूज़ से आपको देखा जा रहा है वो आप बहुत निराश हैं, दुखी हैं, असफल हैं, मेहनत नहीं कर पाते, तो ये आपके नेगेटिव एस्पेक्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके का ज्ञान ही आप देखेंगे अक्सर साधु लोग देते हुए नजर आएंगे, जिससे लोगों को लगता है कि बहुत अच्छी बड़ी बात कह दी उन्होंने, जबकि एक ये बेसिक बात होती है, कोई भी अपने आप से समझ सकता है। यही चीज़ यहाँ पर इसको प्रश्न के रूप में लाया गया है कि इन दोनों ही उजाले में क्या डिफरेंस है। दोनों ही अपने अपने तरीके से लोगों को उजाला देने की कोशिश कर रहे हैं, पर इन दोनों में डिफरेंस क्या है दोनों ही उजालों में। इसका उत्तर जो है वो इस प्रकार है कि ये धंधे पाठ में देखने में एक लगते हैं, परंतु दोनों में बहुत अंतर है। एक में सामान्य अंधकार को दूर करने के लिए टॉर्च बेचा जा रहा है और ये एक उपकरण है, उपकरण यानी कि साधन है जो कृत्रिम प्रकाश, कृत्रिम का मतलब बनावटी, ये नेचुरल प्रकाश तो नहीं है जो सूरज से मिलता है हमें, ये तो एक मशीन है जिससे कृत्रिम प्रकाश मिलता है, जिससे हमें सहूलियत होती है। इससे लोगों की सहायता की जाती है कि वे अंधेरे में स्वयं को कष्ट पहुंचने से बचा सकें। भीतर के अंधेरे के जो टॉर्च बेचने की बात हो रही है वो धंधा जो है बहुत ही अलग है। इसके अंदर मनुष्य को भीतर के अंधेरे का डर दिखाया जाता है। यह धंधा लोगों में डर फैलाता है और उनका धर्म के नाम पर शोषण भी किया जाता है। इनसे आम लोगों को कुछ फायदा नहीं, बल्कि उनका भावनात्मक यानी इमोशनल शोषण होता है, एक्सप्लॉयटेशन होता है। तो यहाँ पर इमोशनल एक्सप्लॉयटेशन होता है। आप देखेंगे साधु लोगों के पास बहुत लोग जाएंगे, अपने परिवार की समस्या डिस्कस करेंगे और वो उनसे निवारण पूछेंगे। इस तरीके से वो उनको कुछ डर दिखाएंगे, उस डर की वजह से वो उनके बताए हुए रास्तों पे चलकर कुछ ऐसे काम करते हैं जिससे वो उसी जाल में फंसते चले जाते हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, इमोशनल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है। torch Bechne wala सीधे सीधे अपना जो मशीन है वो दिखा रहा है और उससे कृत्रिम प्रकाश जो निकल रहा है वो दिखा रहा है, जिससे लोगों को सिर्फ सहूलियतें होती हैं, लोगों को नुकसान नहीं होता। नुकसान तब होगा जब मशीन खराब होगी, उसका भी इलाज है, दोबारा खरीदिए और दोबारा अपनी सहूलियत को ले लीजिए। लेकिन यहाँ पर इमोशनल ब्रेकडाउन किया जा रहा है, यहाँ पर इमोशनली लोगों को हर्ट किया जा रहा है, परेशान किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर लोगों को उनके ईश्वर के नाम पर डराया जाएगा और धर्म के नाम पर डराया जाएगा और इस तरीके से उनका शोषण होगा और उनको जो राह दिखाई जाएगी वो आंख बंद करके उसी पर चल पड़ेंगे और वो अपनी बुद्धि का इस्तेमाल भी नहीं करेंगे। तो ये दोनों ही काम में जो है उजाला दिखाने का काम हो रहा है, लेकिन एक में एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, शोषण हो रहा है, और एक जो है एक सीधा साधा काम है। प्रश्न नंबर छः, सवाल के पांव जमीन में गहरे गड़े हैं, यह उखड़ेगा नहीं। इस कथन में मनुष्य की किस प्रवृत्ति की ओर संकेत है और क्यों? ये जो बात कही जा रही है कि जो सवाल है उसके पांव जमीन में बहुत गहरे गड़े हैं, वो उखड़ेगा नहीं। कोई भी चीज़ ज़मीन में बहुत गहरी दबी होगी तो उसको निकालने में बहुत मेहनत लगेगी, बहुत देर से आप उसे निकाल पाएंगे, और क्योंकि उसकी जो जकड़ है वो बहुत ज़्यादा होगी। तो ये जो चीज़ है, ये जो अपने साथ जो मीनिंग दे रहा है, ये इसका एक हिडन मीनिंग भी है जो मनुष्य की किसी प्रवृत्ति को दिखाता है। वो कौन सी प्रवृत्ति है और वो कौन सी प्रवृत्ति है जिसको दिखा रहा है और क्यों यहाँ पर इसके बारे में डिस्कस किया जा रहा है। इस कथन में मनुष्य की उस प्रवृत्ति की ओर संकेत किया गया है जहां वह किसी समस्या पर अत्यधिक सोच विचार करता है, ओवर थिंकिंग। तो यहाँ पर यह बताया गया कि कोई व्यक्ति जो है आ, कोई टॉपिक पर बहुत ज़्यादा सोच लेता है, बहुत परेशान हो जाता है। उसी तरीके से जैसे कि ज़मीन में आपके बहुत गहराई में जाके पाँव गड़ गए हों और वो निकाल ना पा रहे हों, ऐसे ही आप किसी सिचुएशन में इतना ज़्यादा ओवर थिंक कर लेते हैं कि आप उसमें घुसते ही चले जाते हैं और फिर उससे उबर नहीं पाते। वह किसी समस्या से उपजे प्रश्न को बहुत जटिल बना देता है और हल न मिलने पर हताश भी हो जाता है, यानी कि परेशान हो जाता है। यह उचित नहीं है। हर प्रश्न का उत्तर होता है। अगर आपके पास समस्या है तो उसका निवारण भी है, कोई ना कोई रास्ता होता ही होता है, और कोई प्रश्न है तो उसका उत्तर भी जरूर है। बस प्रयास करना चाहिए कि वे उसे सही प्रकार से हल करें। इस और इसलिए संकेत किया गया है ताकि उन्हें ऐसी स्थिति से अवगत कराया जा सके, उन्हें ये बात समझाई जा सके।
अगला प्रश्न है हमारे सामने, प्रश्न नंबर सात, व्यंग्य विधा में भाषा सबसे धारदार है। व्यंग्य यानी कि टॉन्ट, टॉन्ट जिसमें आप किसी सच्चाई को एक तलखी से, कड़वाहट से किसी के सामने पेश करो तो वो व्यंग्य हो जाता है, टॉन्ट हो जाता है। तो व्यंग्य विधा में भाषा जो होती है बहुत धारदार होती है, बहुत ज़्यादा अपना प्रभाव दिखाती है। धारदार होने का मतलब अपना तगड़ा प्रभाव दिखाती है वो। परसाई जी की, जो हमारे हरिशंकर परसाई जी हैं, वो व्यंग्य विधा के ही लेखक हैं। ज़्यादातर वो जो समाज है उसकी असलियत पेश करते हैं व्यंग्य का सहारा लेकर। तो परसाई जी की जो ये रचना है उसको आधार बनाकर इस कथन के पक्ष में अपने विचार को प्रकट कीजिए। यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत गहरी बातें जो है परसाई जी ने समझाने की कोशिश की हैं इस पाठ में, लेकिन इनडायरेक्ट वे में। एक दोस्त जो है साधु बनकर लोगों को ज्ञान दे रहा है और लोगों का आ, मन, लोगों को मेंटली हैरास कर रहा है और उनको उनका शोषण कर रहा है, और एक जो है वो सीधा साधा अपना एक काम कर रहा है अपनी कमाई के लिए। तो व्यंग्य है और इसके माध्यम से वो एक हिडन जो मीनिंग है वो समझाने की कोशिश करे, जो कि बहुत ज़्यादा वही ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है और वही हमें समझना भी है। तो प्रश्न का उत्तर हमें ये देना है कि अब ये इसका जो उत्तर है वो इस प्रकार है कि ये बिल्कुल सत्य है कि जो व्यंग्य विधा है उसमें भाषा बहुत धारदार होती है, यानी बहुत प्रभाव देती है अपना। परसाई जी की torch Bechne Wale ऐसी ही एक रचना है। इसमें परसाई जी ने एक साधारण सी कहानी दो स्थितियों में व्यंग्य का समावेश किया है। यहाँ पर परसाई जी ने एक कहानी ली है, उसमें दो दोस्तों की कहानी बताई है और उसको व्यंग्य के माध्यम से पेश किया है। इसे पढ़कर पाठक हैरान भी होते हैं और प्रसन्न भी हो जाते हैं। आज के समय में धर्म के नाम पर लोगों को ठगने का व्यापार हो रहा है, जो कि हम सब देख रहे हैं। आप न्यूज़ चैनल्स में देख रहे हैं, अपने आसपास देख रहे हैं, बहुत सारे चर्चे हैं, बहुत सारे आप देखेंगे पास्ट में भी बहुत सारी चीज़ें हुई हैं जिससे कि शहरों में इस तरीके की चीज़ें पता ही लगती रहती है कि एक बड़े स्तर पर जो है जो साधु बनकर लोगों को ज्ञान देने का काम करते हैं, लेकिन वहीं कहीं ना कहीं वो ठगने का व्यापार कर रहे होते हैं। ये व्यापार बहुत फल फूल भी रहा है। ऐसे में लेखक का कर्तव्य बनता है कि वो लोगों में इस विषय पर जागरूकता फैलाए, और लेखक ने इस पर एक अपनी कोशिश की है जिससे वो लोगों को जागरूक कर सके कि वो इस तरीके की बातों में ना फंसे और अपने ज्ञान के चक्षुओं को खुद ही खोले, पढ़े, समझे, जिससे कि वो दूसरों की बातों में आकर बेवकूफ़ ना बन सके। और आप देख सकते हैं परसाई जी ने अपना ये जो लेख है कब का लिखा है, लेकिन आज के वक्त में ये चीज़ें बहुत सही साबित हो रही हैं, एग्जैक्ट वही चीज़ें हो रही हैं। इसीलिए उन्होंने व्यंग्य करते हुए इन चीज़ों को यहाँ पर लिखा है और इस टॉपिक को समझाने की कोशिश की है जिससे कि पाठक पढ़ के इन चीज़ों से बचे रहें, जागरूक हो सके। जागरूकता ऐसी होनी चाहिए जिसमें सच्चाई भी शामिल हो और लोगों की भावनाएं आहत भी ना हो, आहत यानी कि उन्हें नुकसान भी ना पहुंचे, उन्हें समस्या ना दे या दुखी ना करे। परसाई जी इस विधा के महारथी हैं। महारथी हैं यानी कि टॉप क्लास के जो व्यंग्य विधा के जो लेख हैं वो परसाई जी लिखते हैं।
और वो उसमें अव्वल नंबर पे हैं, आप कह सकते हैं। उन्हें एक ही बात को दो अलग अलग लोगों के माध्यम से भाषा में ऐसा बोला है कि भाव बदलता नहीं है, बस स्थिति बदलती है। वह ऐसा धारदार हथियार बन जाता है कि लोग हैरान रह जाते हैं। और इस तरीके से ये जिस तरीके से सिचुएशन बनाकर और एक कहानी बनाकर जो लेखक ने बात पेश की है, लोगों को बहुत सटीक तरीके से समझ में भी आती है। प्रश्न नंबर आठ, आशय स्पष्ट करना है। पाठ से हमें कुछ पंक्तियां दी गई हैं और इसका अर्थ हमें बताना है, आशय समझाना है। पहला है, आजकल सब जगह अंधेरा छाया रहता है, रातें बेहद काली होती हैं और अपना ही हाथ नहीं सूझता है। अब ये जो डायरेक्ट लिखा हुआ है, जो डायरेक्ट मीनिंग दे रहा है वो तो हमें समझ में आ रहा है, पर इसका जो इनडायरेक्ट मीनिंग है जिससे कि हमें एक आपको यहाँ पर वैल्यूज़ पता लगती हैं, लेखक समझाने की कोशिश कर रहे हैं, हमें जागरूक करने की कोशिश कर रहे हैं, वो क्या है। torch Bechne wala व्यक्ति जो है अंधेरे का उल्लेख करता है, वो अंधेरे के विषय में बताता है जिससे कि वो अपना टॉर्च बेच सके। वह अंधेरे का उल्लेख इस प्रकार करता है कि सुनने वाला अंधेरे के नाम से डर जाता है। वह कहता है कि जब अंधेरा छाता है तो चारों ओर काली माँ छा जाती है। इस तरह चारों ओर काले रंग के अतिरिक्त कुछ दिखाई नहीं देता। इतना अंधेरा होता है कि उसमें आप अपना हाथ भी नहीं देख सकते। मनुष्य एक प्रकार से अंधा ही हो जाता है और लोग डर जाते हैं कि ऑब्वियस है कि अंधेरा होगा तो बाकी काम कैसे होंगे अगर हमें अपना ही हाथ नहीं सूझ रहा होगा। और लोग ऐसे डर कर जो है उन चीज़ों में शामिल हो जाते हैं और जो बोला जा रहा है उसमें शामिल होकर वो उसके प्रभाव में आ जाते हैं। दूसरी पंक्ति हमें दी गई है, प्रकाश बाहर नहीं है, उसे अंतर में खोजो, अंतर में बुझी उस ज्योति को जगाओ। पहला मित्र एक साधु बन जाता है। वह लोगों को भीतर के अंधकार दूर करने और अपने अंदर प्रकाश ढूंढने के लिए कहता है। जो यहाँ पर मित्र हैं, एक तो टॉर्च बेचता है, दूसरा साधु बन जाता है। अब वो साधु बनकर लोगों को ज्ञान दे रहा है, वो कह रहा है अपने भीतर के अंधकार को दूर करो, अपने अंदर जो प्रकाश है, जो ज्ञान है, उसे ढूंढो, उस प्रकाश को जलाओ, बाहर लाओ। और मनुष्य अपने अंदर के अंधेरे से डर जाता है इस तरीके से और प्रकाश की तलाश में भटकता रहता है। वह कहता है कि प्रकाश हमारे अंदर ही होता है, अतः हमें चाहिए कि निराशा और दुख को हटाकर ज्ञान रूपी प्रकाश को ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। वह ज्योति हमारे अविश्वास के कारण बुझ गई है, अतः हमें उसे जगाना चाहिए। आप देखेंगे लोग जो हैं प्रोसेस पूछते हैं कि हमारे घर में बहुत दुख समस्या है और किस तरीके से पूजा पाठ करें और जिससे कि हम जो है आ, हमारा जीवन सुखी हो जाए। साधु लोगों एक प्रोसेस बता देते हैं आपको ऐसे ऐसे करना है, कुछ दिन में आप इस चमत्कार देखेंगे। तो ये चमत्कार क्या होता है ये आपको दिखा देते हैं, आप उसमें अपना विश्वास बना लेते हैं कि उन्होंने बोला है तो ज़रूर कुछ अच्छा ही होगा, और ये आपका विश्वास जो है बाय डिफ़ॉल्ट बन जाता है क्योंकि आपने दुनिया में सुना है कि ये बहुत अच्छे साधु हैं, जो भी बोलेंगे वैसा ही हो जाता है, अच्छा हो जाता है। तो आपको यहाँ पर कनेक्ट करते हुए आपका विश्वास जो है बनाने का माध्यम वो साधु बन जाता है, लेकिन काम आप ही कर रहे हैं क्योंकि विश्वास बनाने का काम तो आप ही ने किया है। विश्वास कैसे बना इस पर आप ध्यान देंगे तो विश्वास दूसरों के माध्यम से बना है, लेकिन आप अपने आप को अगर अपने ज्ञान को, अपने अंदर के ज्ञान को जब देखेंगे, सोचेंगे, समझेंगे तो आप इन चीज़ों को खुद को ही समझा ले जाएंगे और खुद ही इतना विश्वास क्रिएट कर लेंगे जिससे कि आप अपने ईश्वर को खुद ही खुश कर लेंगे। आपको दूसरों की दिखाई हुई राह पर चलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो यही बात पूरे पाठ में बताने की कोशिश की गई है कि आपको जागरूक होना है, आपको लोगों के प्रभाव में नहीं आना है जो आपका शोषण करते हैं, धर्म के नाम पर शोषण करते हैं। अपने अंदर की रोशनी को ढूंढिए। अपने अंदर की रोशनी को ढूंढने का मतलब होता है शांत होकर बैठिए, अपने आप को समझाएं समस्या क्या है, इसके निवारण क्या-क्या हो सकते हैं और उन पर एक्शन लेना शुरू कीजिए और एक विश्वास बनाकर शुरू कीजिए। यही होता है हमारे अंदर का ज्ञान। जब आप अपने आप को टाइम नहीं देंगे, आप अपने ऊपर फोकस नहीं करेंगे, तो आपका ज्ञान जो है आपसे ही नहीं मिल पाएगा, आपको दूसरों का सहारा लेना पड़ेगा। और यही चीज़ समझाने की पूरे चैप्टर में जो है लेखक पूरी कोशिश कर रहे हैं। अगली पंक्ति जो हमें पाठ से दी गई है वो ये है कि धंधा वही करूंगा, यानी टॉर्च बेचूंगा, बस कंपनी बदल रहा हूँ। तो अब यहाँ पर एक दोस्त ये बोलता हुआ नजर आता है कि मैं अपना धंधा तो वही करूंगा, टॉर्च ही बेच रहा हूँ, टॉर्च जिसका काम है रोशनी देना, और टॉर्च ही बेचूंगा, लेकिन वो कंपनी बदल लेगा। अब कंपनी जो है वो बदल रहा है कैसे? दूसरा मित्र लेखक को कहता है कि अभी तक वह गलत धंधे में अपना समय नष्ट कर रहा था, बेचेगा वह अब भी प्रकाश, लेकिन अब वह प्रकाश उपकरण रूपी टॉर्च का नहीं होगा, ये लोगों को ज्ञान रूपी प्रकाश का धंधा करके बेचेगा। इस तरह वह लोगों को मूर्ख बनाकर पैसा कमाएगा। और इस तरीके से दूसरे दोस्त को भी समझ में आ जाता है कि उपकरण बेचने से लोगों को रोशनी देने का कोई फायदा नहीं है, इससे आप रोशनी तो दे दोगे लेकिन कमाई बहुत कम है। आप ज्ञान दीजिए और साथ में कमाई भी बड़ी कीजिए। और इस तरीके से वो कंपनी बदल लेता है अपनी, लेकिन काम वही है उसका जो कि रोशनी देने का था, वो पहले भी करता था, अब भी कर रहा है। पहले उपकरण बेचता था, अब वो धंधा बेच, अब यहाँ पर ज्ञान देकर जो है अपने धंधे को यहाँ पर चलाएगा और पैसा भी कमाएगा। प्रश्न नंबर एक, पैसा कमाने की जो लिप्सा है, लालच है, चाहत है, वो आध्यात्मिकता को भी एक व्यापार बना देता है। आध्यात्मिकता, अध्यात्म यानी ईश्वर से संबंधित, ईश्वर से संबंधित। जब आपके अंदर पैसे की लालच आ जाती है तो आप अपनी भक्ति को, अपने धर्म को, ईश्वर से संबंधित चीज़ों को भी एक व्यापार का रूप दे देते हैं, जो कि इस चैप्टर में दिखाया गया है कि एक व्यक्ति, उसके पास क्या ज्ञान था, वो तो काम करने निकला था, लेकिन कैसे साधु बन गया कुछ नहीं पता, और वो साधु बनकर लोगों को ज्ञान दे रहा है, प्रकाश देने की कोशिश कर रहा है, लोगों के अपने अंदर के अंधेरे को हटाने की कोशिश करने के लिए उन्हें ज्ञान देने दे रहा है और लोग उससे खुश हो रहे हैं और वो एक मोटी तगड़ी कमाई कर रहा है। ये पैसा कमाने की जो चाहत है, लिप्सा है, वो उस आध्यात्मिकता को, ईश्वर से संबंधित जो विश्वास है, जो धर्म है, उसके साथ एक व्यापार बना दिया उसने उसको। अब इस पर हमें एक उत्तर लिखना है।
आज के समय में आध्यात्मिकता जो है पैसे कमाने का एक सरल मार्ग बन चुका है। इसे अब तो व्यापार के रूप में लिया जाता है। लोगों के जीवन में व्याप्त जो अशांति है उसको आधार बनाकर उन्हें लुटा जा रहा है, उनको लूटा जा रहा है। ऑब्वियस सी बात है कि जब शहरों में ग्रोथ रेट बढ़ता है तो लोगों के ऊपर काम का बर्डन भी आता है और उस काम के बर्डन में लोगों के जीवन में सुख शांति की कमी आती है और उनको ऐसा लगता है कि ऐसे ही साधुओं के जाल में वो फंसकर जो है अपनी अशांति को शांति का रूप दे सकते हैं। और इस तरीके से यहाँ पर अध्यात्म के साथ व्यापार करने वालों का जो धंधा है वो जोर शोर से चलता है। इसे ही आध्यात्मिक भ्रष्टाचार कहते हैं। आध्यात्मिक भ्रष्टाचार इन दोनों समाज में बढ़ता ही जा रहा है और इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं न्यूज़पेपर्स में। पिछले टाइम में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स जो है एग्जिस्ट करते हुए नजर आए हैं। भगवान के नाम पर धर्म गुरुओं द्वारा आम जनता की भावनाओं के साथ खेला जाता है। आज की भागदौड़ वाले जीवन में मनुष्य के मन में शांति ही नहीं है। वह शांति की तलाश में धर्म गुरुओं का सहारा लेता है। यदि कुछ को छोड़ दिया जाए तो अधिकतर धर्म गुरुओं का धर्म से कोई लेने देना नहीं है। वह जानता तो केवल उनका, वह जनता को, वह जनता को केवल उनका धन लुट, लुटाने के लिए या लूटने के लिए ही प्रयोग करते हैं। तो ये ज्ञान देने का सिर्फ एक मकसद है, पैसा कमाना। हर कोई धर्मगुरु बन जाता है, समाज के आगे अब इनका झूठ खुलता है तो जनता स्वयं को ठगासा महसूस करती है। गुरु ईश्वर प्राप्ति का मार्ग होता है, परंतु जब गुरु ही भटका हुआ हो तो जनता को भटकाओ और धोखे के अलावा कुछ प्राप्त ही नहीं हो सकता। यही आध्यात्मिक भ्रष्टाचार कहलाता है। और इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स जो है एग्जिस्ट करते हैं। और इस तरीके से आज के टाइम में ये एक सिर्फ धंधा हो गया है, व्यापार है, जहाँ पर बहुत लोग जो है साधु बनते हैं और साधु बनकर लोगों को ज्ञान देते हैं और ज्ञान देने के बाद जो पैसा कमाते हैं वो नाइन टू फाइव की जॉब करके वो कमाई नहीं हो सकती है। और ये इसी के लिए लोगों के अशांत जीवन में पाँच दस मिनट, एक घंटा, दो घंटा की ये जो ज्ञान की जो एक लेक्चर चलती है, लेक्चरशिप चलती है, जिसमें लोगों को लगता है बहुत शांति मिली, आज तो हमने बहुत कुछ देखा, ध्यान लगाया ईश्वर में। जबकि आपको चाहिए कि आप अकेले में कंसंट्रेट करके, फोकस करके खुद योग साधना करें और ये ज्ञान आपसे खुद से ही उपज जाएगा। तो इस तरीके से लेखक जो है इस विषय की चर्चा करके हमें जागरूक करना चाहते हैं और जागरूकता बहुत ज़रूरी है। लेखक ने उसका माध्यम जो है व्यंग्य को बनाया है। यहाँ पर प्रश्न नंबर दो लेते हैं, समाज में फैले अंधविश्वासों का उल्लेख करते हुए एक लेख लिखना है। पाठ में जो चीज डिस्कस की है लेखक ने वो एक अंधविश्वास है जो कि आध्यात्मिक भ्रष्टाचार है। आध्यात्मिक भ्रष्टाचार वो होता है जहाँ पर लोगों को उनके धर्म के नाम पर डराकर और उनको ज्ञान देने का काम किया जाता है और वो ज्ञान देने वाले ही भटके हुए लोग होते हैं और वो अपने धंधे के लिए, अपने कमाई के लिए ये सब काम कर रहे होते हैं और इस तरीके से ये एक आध्यात्मिक भ्रष्टाचार बन गया है और अध्यात्म को उन्होंने व्यापार भी बना लिया। और इस तरीके का अंधविश्वास जो लोगों में फैल जाता है, लोग ऐसे ही लोगों को गुरु बना लेते हैं।
और उनसे दिए हुए ज्ञान को भी वो स्वीकार कर लेते हैं बड़ी आसानी से। ऐसे अंधविश्वास जो लोगों में पनप रहे हैं या समाज में एग्जिस्ट करते हैं, वो वो हमें बताने, उस पर डिस्कशन करना है। अंधविश्वास सदियों से चला रहा है, ये समाज में फैला ऐसा रोग है जिसने समाज की नींव खोखली कर दी। आप देखेंगे बहुत कुछ होता है, आप गलियों में और जो आसपास आपके पड़ोसी हैं, अंकल आंटियाँ और मम्मी पापा या फिर रिश्तेदार जो हैं, बहुत सारी चीज़ों पे उंगलियां उठाते हैं, जिसकी वजह से जो न्यू जनरेशन है अगर कुछ अच्छा करना चाहती है ग्रो करने के लिए, तो उन पर उंगलियां उठाकर जो है उनके आत्मविश्वास को कमज़ोर कर दिया जाता है और ये जो कि समाज की नींव को खोखली करती है, यानी कि आपको ग्रो नहीं करने देती, आपको आगे नहीं बढ़ने देती है। अंधविश्वास किसी भी जाति, समुदाय या वर्ग से संबंधित नहीं है, बल्कि ये समान रूप से हर किसी के अंदर विद्यमान होता है। तो ये जो अंधविश्वास होता है, ये इसका किसी भी ग्रुप से कोई लेना देना नहीं है, ना तो जाति से, ना धर्म से, ना समुदाय से, इसका किसी से कोई लेना देना नहीं है। अंधविश्वास अंधविश्वास है, जिसने भी जो भी कोई अंधविश्वास बना लिया हो। अंधविश्वास में पड़ा हुआ मनुष्य कई बार इस प्रकार के कार्य करता है जो हास्यास्पद यानी कि हंसी के काबिल हो जाते हैं, वो ऐसी स्थिति को पैदा कर देते हैं। अंधविश्वास मनुष्य को आंतरिक स्तर पर कमजोर बनाता है। जो अंधविश्वास होता है वो अपने में ऐसा जकड़ता है मनुष्य को कि वो आंतरिक रूप से इंटरनली जो है बहुत कमजोर हो जाता है। वही वह ऐसी बातों पर विश्वास करने लगता है जिनका कोई औचित्य यानी कि कोई रेलिवेंसी नहीं होती उसमें। मनुष्य इस विकास से ग्रस्त है तो समाज का बच पाना संभव नहीं है, और अगर ऐसी चीज़ें बढ़ती चली गई तो हमारा समाज कैसे बच पाएगा इन सब चीज़ों से। और जो समाज में चीज़ें बढ़ती जाएंगी तो बाकी लोग इसमें जो इक्के दुक्के भी जो है वो भी जो है इसके अफेक्ट से बच नहीं पाएंगे। भारतीय समाजों में तो इसकी जड़ें बहुत ही ज़्यादा गहरी हैं। इसके लिए हमें एग्जाम्पल्स की कोई कमी नहीं पड़ेगी कि भारत में और उसके समाज में कितनी ज़्यादा जो उसकी जड़ें खोखली हैं। बहुत सारा अंधविश्वास है भारतीय समाज में। हर अच्छे बुरे काम में अंधविश्वास की छाया दिखाई दे जाएगी। घर से निकलते हुए छींक आ जाना, बिल्ली का रास्ता काट देना, पूजा के दिए का बीच में बुझ जाना, आधी रात में कुत्ते का भौंकना या उल्लू का रोना इत्यादि बातें हैं जिससे लोग सदियों से डरते चले आ रहे हैं। भारतीय समाज को इन्हीं अंधविश्वासों ने कोसों पीछे छोड़ रखा है। ऐसा नहीं है कि अंधविश्वास बस भारतीय समाज में ही विद्यमान है, बल्कि ये विदेशों में भी समान रूप से ही विद्यमान है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम ही अंधविश्वास पालते हैं। अंधविश्वास कई तरीके के होते हैं। हर आदमी अपने अपना अंधविश्वास बनाकर चल रहा है, जिससे समाज जो है उसकी नींव खोखली हो जाती है। तो ये सिर्फ भारत में ही एग्जिस्ट करता है ऐसा बिल्कुल नहीं, विदेशों में भी कुछ है जो कुछ अंधविश्वास एग्जिस्ट करते हैं, परंतु भारतीय जो है वो इनसे उबर ही नहीं पा रहे। वो भारतीय जो है इसमें अगर किसी अंधविश्वास में पढ़ रहे हैं तो वो उसमें धंसते ही चले जा रहे हैं। अभी हमने पाठ की एक कोटेशन पढ़ी थी जिसमें बताया कि आपका जो ये प्रश्न है उसके पैर इस ज़मीन में और भी ज़्यादा अंदर तक धंस गए हैं, जिसका निकल पाना बहुत मुश्किल है। तो लोग जब किसी अंधविश्वास में पड़ते हैं तो उस अंधविश्वास में वो और भी ज़्यादा धंसते चले जाते हैं, जिसमें से उनको निकल निकाल पाना या उनका खुद का निकल पाना बहुत मुश्किल हो जाता है। आज भी कितने ही शिक्षित लोग हैं जो अंधविश्वास में पड़े हुए हैं। यही कारण है कि हमारी विकास की जो गति है इतनी धीमी है। चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण के पीछे वैज्ञानिक कारणों को अनदेखा करके हम अंदर से भयभीत रहते हैं। भारतीय समाज को इसके प्रति संकुचित, संकुचित यानी आप छोटी सोच कह सकते हैं, संकुचित दृष्टिकोण यानी कि आप अपने पर्सपेक्टिव को ब्रॉड नहीं कर रहे हैं, वही अंधविश्वास में पड़े हुए हैं। और इस दृष्टिकोण को रखने की अपेक्षा इसमें छिपे रहस्य को जानना चाहिए, वरना हम पीछे ही रह जाएंगे। और इस तरीके से अंधविश्वास जो है किस तरीके से समाज में एग्जिस्ट कर रहा है, उसकी नींव को कमज़ोर कर रहा है, किस तरीके से अंधविश्वास में पड़े होने की वजह से ही भारत जो है आगे नहीं बढ़ पाता है। और लेखक ने व्यंग्य को यहाँ पर माध्यम बनाकर एक बहुत बड़ा जो टॉपिक है, विषय है, उसको डिस्कस किया है कि किस तरीके से धर्मगुरु जो कि खुद भटके हुए होते हैं और लोगों को फेक ज्ञान देते हैं और लोग उनको साधु गुरु महात्मा मानते हुए उनके ज्ञान को लेते हैं और वो अपने अशांत जीवन को शांत करते हैं। कितना, कितनी ज़्यादा फेकनेस है अगर आप देखें तो। दो दोस्त हैं, उन्होंने डिस्कस किया था उन्हें कमाने के लिए निकलना है। अगर वो ऐसा ही होता तो पहले से ही साधु होता और कुछ ना कुछ उसमें उन्होंने कुछ सीखा होता, अपना एक्सपीरियंस होता, तब तो वो कुछ कर सकते थे। ज्ञान देने के लिए भी आपके पास काफ़ी ज़्यादा स्टोर्ड ज्ञान होना चाहिए जो आप दे सकें। तो इस तरीके से लोग जो है इस तरीके के फेक ज्ञान में फंसते हैं और लोगों को एक्सप्लॉइट किया जाता है। उनका आध्यात्मिक वो भ्रष्टाचार जो है किस तरीके से समाज में फैल रहा है, मेंटली हरास किया जाता है या फिर आप धर्म के नाम पर उनको डराया जाता है। ये सारी चीज़ें जो है इससे हमें जागरूक होने की ज़रूरत है, बचने की ज़रूरत है और शिक्षित होकर भी अंधविश्वास में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अंधविश्वास ऐसी चीज़ है जिसके पैर उसमें गड़ते चले ही चले जाते हैं और उसमें से निकाल पाना या खुद से भी निकल पाने की कोशिश करने में भी बहुत मेहनत लगती है और आसान नहीं होता उसमें से निकलना। I hope कि आपको आपके इस चैप्टर से रिलेटेड जो है बहुत सारे question answer जो हमने डिस्कस किए हैं वो क्लियर हो गए होंगे, आपको कोई डाउट नहीं रह गया होगा। और इसी तरीके से चैनल के साथ आप बने रहें जिससे कि आपको टाइमली अपडेट्स मिल सकें, कौन से चैप्टर की हम लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन देने वाले हैं या फिर समरी देने वाले हैं या फिर question answer discuss करने वाले हैं। इसके लिए आपको चैनल के साथ बने रहना है जिससे कि आप टाइमली अपडेट्स पा सकें। तो वीडियो आपको हेल्प करी तो ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.